Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों के लिए पापड़ की रेसिपी लेकर आई हूँ, जो कि हमने साबूदाना से बनाया है। पापड़ देखकर तो आपको पता लग ही रहा होगा कि ये साबूदाना का बना है, क्योंकि मैं बहुत ही डिफरेंट तरीके से बनाई हूँ और देखकर ही पता लग जाए कि हाँ यह साबूदाना का पापड़ है। तो कितनी गजब की लुक आई है ना इस पापड़ की, और देखिए कितनी अमेजिंग बनी है। बिल्कुल आप इजी तरीके से बना सकते हैं हमारे इस वीडियो को देखकर। देखिए कितने छोटे साइज़ के हमारे पापड़ थे और देखिए फ्राई होने के बाद बिल्कुल दोगुने से भी ज़्यादा हो चुके हैं और इतनी ज़्यादा क्रिस्पी कि क्या ही बताऊँ, और खाने में तो लाजवाब। देखिए देखिए कितनी परफेक्ट बनी है हमारी पापड़। देखिए आप कितनी क्रिस्पी है ना। तो आइए हमारे इस पापड़ की रेसिपी को ट्राई करते हैं और हमारी यह रेसिपी आपको पसंद आती है तो प्लीज़ हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। तो यहाँ पे मैं ली हूँ बिल्कुल छोटे वाले साबूदाने और वो एक कटोरी। अब देख रहे हैं मार्केट में दो तीन तरह के साबूदाने आते हैं, तो आप सबसे छोटे वाले साबूदाने लें और इसे एक घंटे के लिए पानी में भिगो कर रख दें। और हमने पहले ही इसे एक घंटे भिगो दिया था और देखिए साबूदाना एक घंटे के बाद कुछ इस तरह है। अब हमें इसे दो तीन पानी से धोकर स्ट्रेनर में छानकर रख लें। जब आप साबूदाना को भिगोए ना तो इस बात का ध्यान रखें कि साबूदाना अच्छे से पानी में डूबा हो, बस इतना ही। और जिस कटोरी से हमने साबूदाना एक कटोरी लिया था उसी कटोरी से हमने यहाँ पाँच कटोरी पानी ऐड किया है। इस रेशियो का बिल्कुल ही ध्यान रखें इस पापड़ में। और पाँच कटोरी पानी डालने के साथ ही हमने भिगोया हुआ साबूदाना ऐड कर दिया है और अब इसे हमें हाई फ्लेम पर उबाल आने तक पकाना है। जब तक उबाल ना आ जाता है जब तक आप फ्लेम हाई रख सकते हैं। उसके बाद हम फ्लेम मीडियम टू लो पर ही इसे कुक करेंगे। और देखिए इसे लगातार चलाते रहें। जैसे ही आप चलाना छोड़ेंगे साबूदाना तले पर जाकर चिपक जाएगा और चिपकने के बाद फिर आपकी पापड़ बिल्कुल भी अच्छी नहीं बनेगी। तो एक उबाल आने के बाद मैं इसमें स्वाद के अनुसार नमक ऐड कर दी हूँ। नमक आप तभी ऐड करें जब उबाल आ जाए। जब
बस उसके बाद आप बिल्कुल ही लो फ्लेम कर दें और लगातार चलाते रहें जब तक साबूदाना ट्रांसपेरेंट ना दिखने लगे, जब तक हमें इसे कुक करना है। यह साबूदाना को कुक होने का एक परफेक्ट साइन है और साबूदाना जैसे ही कुक होती जाएगी वो फ्लोट होने लगेगा पानी पर। यह भी साबूदाना के पकने का साइन है। तो आप इन दोनों ही बातों का ध्यान रखें कि जब भी आप साबूदाना के पापड़ बनाएं तो जब तक वह ट्रांसपेरेंट ना हो जाए और जब तक वह पानी पर तैरने ना लगे जब तक हमें इसे कुक करना है। देखिए पकने के बाद साबूदाना कैसे पानी पर तैर रहा है। अभी 70 टू 80 परसेंट हमारा साबूदाना ट्रांसपेरेंट हो चुका है। अब ना अभी हमें इसे थोड़ी देर और पकाना है बिल्कुल लो फ्लेम पर, और सारे साबूदाने ट्रांसपेरेंट होने चाहिए जब भी आपकी पापड़ परफेक्ट फूलेगी, क्योंकि हमने इसमें ना मीठा सोडा या कुछ भी ऐड नहीं किया है, तो इसके कुक करने में हमें विशेष ध्यान देना होगा, तभी पापड़ बहुत ही अच्छी बनेगी। तो देखिए साबूदाना हमारा 100% कुक हो चुका है। तो अब हमने गैस यहाँ ऑफ़ कर लिया है और इसके ठंडे होने का हम वेट करेंगे। और थोड़े ठंडे होने के बाद ही मैं इसमें ऐड करूँगी जो भी आप ऐड करना चाहें, जीरा, अजवाइन, कलौंजी आप इसमें ऐड कर सकते हैं, लेकिन हाँ ठंडा होने के बाद। तो देखिए ठंडा होने के बाद और भी गाढ़ी हो चुकी है। यह परफेक्ट है हमारे Sabudana Papad बनाने के लिए। तो यहाँ पे आज मैं ऐड कर रही हूँ जीरा, दो चम्मच हमने यहाँ जीरा ऐड किया है। अगर आप अजवाइन कलौंजी ऐड करना चाहते हैं तो वो भी ऐड कर दें। या चलते हैं पापड़ बनाने के लिए। तो आप चाहे तो किसी भी साइज़ के पापड़ बना सकते हैं, बिल्कुल भी ना टूटेगी और ना ही फटेगी। तो यहाँ पे मैं खाने वाला चम्मच छोटे वाले होते हैं ना, उसी से छोटे-छोटे पापड़ बनाऊंगी, इससे बच्चे भी बहुत ही आसानी से इसे इंजॉय करें। बस आप मिक्सर लें और इसे प्लास्टिक की सीट पर ड्रॉप करते जाएं। मिक्सर अपने आप ही शेप ले लेगा, हमें इसे फैलाने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। हाँ, प्लास्टिक की सीट को यहाँ ग्रीस करने की भी ज़रूरत नहीं है। बस आप इसे किसी साफ कपड़े से पोंछ लें और प्लास्टिक सीट तैयार है पापड़ बनाने के लिए। तो देखिए हमने एक कटोरी से कितने ढेर सारे पापड़ बनाकर तैयार कर लिए हैं। तो आप भी ज़रूर हमारे इस पापड़ की रेसिपी को ट्राई करें। और हमें इसे दो दिन का तेज़ धूप दिखाना है। अभी के टाइम में ही पापड़ बनाने का बेस्ट सीज़न होता है, तो अभी आप ज़रूर हमारी इस रेसिपी को ट्राई करें। तो दो दिन की धूप लगने के बाद हम पापड़ को तलेंगे। जब तक हमारे इस वीडियो को आप खूब सारा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और भी अच्छी अच्छी रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। तो देखिए दो दिन के बाद हमारा पापड़ कुछ इस तरह है। जब हम इसे फ्राई करेंगे ना तो बिल्कुल ही सफ़ेद हो जाएगी पापड़। तो चलिए अब मैं आपको फ्राई करके दिखाती हूँ। तो आप इसे ना सालों भर रख सकते हैं डब्बे में बंद कर, और साबूदाना बहुत ही हेल्दी भी होता है। तो आप ज़रूर ही हमारे इस पापड़ को ट्राई करें। तो यहाँ पे अच्छा गर्म तेल होना चाहिए। और देखिए पापड़ कितने अच्छे से फूल कर तैयार हो गई। तो ज़रूर बनाएं हमारे इस पापड़ की रेसिपी को।
देखकर ही खाने का मन हो रहा है ना? तो देर किस बात की, फटाफट हमारे वीडियो को स्टेप बाय स्टेप फॉलो करें और हमारी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। बच्चे भी ना इस पापड़ को देख कर ही खुश हो जाएंगे, तो एक बार तो ज़रूर ही इस रेसिपी को ट्राई करना बनता है। Thanks for watching.